MOVIE की शुरुआत में हमें john नाम का एक आदमी कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करते हुए मिलता है, जहां वो अपना काम थोड़ा जल्दी फिनिश कर घर जाता है और रिंग बेल बजाने के बजाय वो डोर अपनी की से खोलता है और फिर हमें Allison जो john की वाइफ रहती है उसे दिखाया जाता है, जहां john आता है और फिर हमें पता चलता है कि उनके बीच में कुछ ठीक नहीं चल रहा है और फिर john को अपने बेटे nathan से मिलते हुए दिखाया जाता है, जहां वो उसके साथ बात करता है और फिर उसकी इंसुलिन वाली मेडिसिन चेक करता है और फिर nathan अपने डैड से पूछता है क्या मॉम आपको फिर से छोड़ देगी। तब john कहता है कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। और फिर john अपने बेटे को स्टडी करा रहा होता है और फिर john को अपने काम से घर आते हुए दिखाया जाता है और दूसरी ओर Allison सो रही होती है। फिर अगले दिन john पार्टी के लिए तैयारी कर रहा होता है और तभी Allison कहती है उसे पार्टी का कुछ सामान लाने को। उसके बाद john nathan के साथ पहुंचता है शॉपिंग करने के लिए और देखता है बहुत सारे मिलिट्री एयरक्राफ्ट कहीं जा रहे होते हैं। तभी john उसे इग्नोर करके nathan के साथ शॉपिंग कर रहा होता है और वैसे ही उसकी फोन रिंग होती है जिसपे सरकारी संदेश रहता है कि उसे और उसकी फैमिली को सेलेक्ट किया गया है इमरजेंसी शेल्टर के लिए। तब john वहां से nathan के साथ चल देता है और घर आता है तो सारे मेहमान पहुंचे रहते हैं। तभी john किचन में जाकर अपनी वाइफ से उस मैसेज के बारे में पूछता है, पर उसकी वाइफ कहती है उसे वैसा कोई मैसेज नहीं मिला। तब john उसे उस मैसेज के बारे में बताता है और फिर दोनों बाहर आते हैं और टीवी पर मेटियर को गिरते हुए दिखाया जाता है, पर वैसे ही कुछ पता नहीं चलता है। तो जब john बाहर आता है देखने के लिए वैसे ही एक शॉक वेव आता है और john वहीं गिर जाता है। फिर वो अंदर जाता है अपनी वाइफ और बेटे के पास, जहां उसे फिर से वही मैसेज आता है, जहां john के पड़ोसी भी रहते हैं सुनते, पर उन्हें कोई मैसेज नहीं आता है। तो वो अपने घर जाते हैं चेक करने के लिए कि कहीं वहां तो नहीं आया है। उसके बाद john को और उसकी फैमिली को सारे सामान पैक करके वहां से निकलते हुए दिखाया जाता है। वैसे ही उनका पड़ोसी आता है और कहता है अगर उस जगह के बारे में पता चले तो बताना हमें, हम भी कुछ करेंगे। और फिर john वहां से चल देता है अपनी फैमिली के साथ और फिर उन्हें रास्ते से जाते हुए दिखाया जाता है, जहां nathan को डर लग रहा होता है और वो अपना ब्लैंकेट निकाल कर ओढ़ता है। तभी उसकी मेडिसिन वहीं गिर जाती है, पर किसी को पता नहीं होता है। और जब वो वहां पहुंचते हैं जहां बहुत सारे लोग इकट्ठा रहते हैं तो john वहां से अपनी फैमिली के साथ बारकोड दिखाकर आगे निकल जाता है और अंदर जाने के बाद एक बैंड दिया जाता है जो उनकी पहचान होगा। उसके बाद जब वो सामान चेक करा रहे होते हैं तो उन्हें पता चलता है कि पर फैमिली पे सिर्फ एक बैग है। तभी वो अपना सारा सामान शिफ्ट कर रहे होते हैं। उसी दौरान उन्हें पता चलता है कि nathan की मेडिसिन उस बैग में नहीं है। और जब nathan से Allison पूछती है तो वो बताता है कि उसने अपना बैग गाड़ी में खोला था ब्लैंकेट के लिए।
और फिर john भागते हुए जाता है और अपने गाड़ी में देखता है तो वहीं वो मेडिसिन पड़ा रहता है और दूसरी ओर Allison वहां एक गार्ड से पूछ लेती है क्या वो कंफर्म कर सकता है कि जब john आए तो वो उसके साथ सेम प्लेन में हो और बताती है कि वो उसके बेटे के लिए मेडिसिन लेने गया है क्योंकि उसे डायबिटिक है। तब जो गार्ड रहता है वो अपने सीनियर के पास ले जाता है, जहां Allison को पता चलता है कि कोई भी मेडिकल इशू वाले लोग को एंट्री नहीं दिया जाएगा। जहां Allison उसे कहती है कि अगर कोई आपकी फैमिली होती तो तब वही जो ऑफिसर रहती है वो कहती है मेरे फैमिली में से भी कोई सेलेक्टेड नहीं हुआ है और हम में से 99% की फैमिली सेलेक्टेड नहीं हुई है। तब Allison माफी मांगती है और कहती है बस वो इतना कर दे कि john गलत फहमी में कोई प्लेन पे न चढ़ जाए। उसके बाद john को अंदर फिर से आते हुए दिखाया जाता है और वो एक प्लेन पे चढ़ भी जाता है, पर जब प्लेन उड़ने की बारी आती है तभी john को उसके बगल में बैठे एक आदमी से पता चलता है कि कोई भी मेडिकल इश्यू वाले लोगों को जाने नहीं दे रहे हैं। तब जाके john वहां से बाहर आता है और दूसरी ओर Allison nathan के साथ बाहर आती है। वहीं जो भीड़ रहती है वो अंदर चली जाती है, जहां भगदड़ को संभालने के लिए जब गोलीबारी अंदर में होती है तो कुछ लोग मरते हैं, जहां एक प्लेन में फ्यूल डालने वाले को भी गोली लगने से वहीं मर जाता है और सारा फ्यूल वहां गिर रहा होता है। ये देख john वहां से भागता है और तभी एक धमाका होता है उस फ्यूल में आग लगने के कारण, जहां वो उस ब्लास्ट के शॉक के कारण कुछ दूर पे जाके गिरता है। और ये सब Allison भी बाहर से देखती है और अपने बेटे को कहती है कोई बात नहीं, डैड वहां नहीं होंगे। और फिर john उठकर कंफर्म करता है एक गार्ड से कि उसकी वाइफ वहां नहीं थी। वो बताता है कि उसकी वाइफ को उसके बेटे के मेडिकल इशू के कारण नहीं चढ़ने दिया गया है। फिर Allison nathan के साथ अपने गाड़ी के पास आती है तो देखती है कि उसके ग्लास टूटे हैं। तभी वो डिसाइड करती है वो अपने डैड के घर जाएगी और वहां एक नोट छोड़ देती है, जहां john को बाहर निकलते हुए दिखाया जाता है। और जब वो गाड़ी के पास आता है तो वहां अपने वाइफ के छोड़े नोट को देखकर इमोशनल हो जाता है कि वो सेफ है। फिर Allison को एक मेडिकल शॉप पे दिखाया जाता है जहां वो अपने बेटे के लिए मेडिसिन लेने आई रहती है, पर वैसे ही कुछ लोग गोली फायरिंग करने लगते हैं और Allison nathan को लेके वहां से भागती है और बाहर जाके एक कपल से हेल्प लेती है जो नॉर्थ की ओर जा रहे होते हैं। उसके बाद Allison उनके गाड़ी में बैठ जाती है और अपने बेटे को इंजेक्शन देती है। और दूसरी ओर जहां वो कपल आगे बैठे सब सुन और देख रहे होते हैं, तभी john को दिखाया जाता है जहां वो एक गाड़ी की तलाश में रहता है। तभी एक ऊंची जगह पर जाके अपनी वाइफ को कॉल करता है, पर नेटवर्क खराब होने के कारण उन दोनों में बात नहीं हो पाती है। तब john जब बाहर आता है तो एक आदमी को देख।
देखकर उससे हेल्प के लिए कहता है और वो भी नॉर्थ की ओर जा रहा होता है तो john उसकी गाड़ी में बैठ जाता है और गाड़ी वहां से चल पड़ती है। फिर john और एक आदमी में बात होती है, वो बताता है कि कनाडा से एक फ्लाइट से वो ट्राई करने वाला है उस सीक्रेट शेल्टर तक जाने के लिए और ये भी बताता है कि वो Greenland में है। तभी सीन शिफ्ट होकर Allison और nathan को दिखाया जाता है जहां वो गाड़ी में बैठे जा रहे होते हैं। तभी जो आदमी गाड़ी चला रहा होता है वो ट्राई करता है कि Allison nathan को लेके उसके साथ चले, पर Allison अपने डैड के पास जाने के लिए बोलती है। तब वो आदमी अपने गाड़ी से बाहर आकर Allison को जबरदस्ती उतार देता है और कहता है हम तुम्हारे बच्चों को उस प्लेन पे लेके जाएंगे और वहां से चला जाता है, जहां Allison चिल्लाती रह जाती है। दूसरी ओर john से वहां गाड़ी में बैठे कुछ लोग उसकी बैंड मांगते हैं पर वो मना करता है। तभी वहां बैठे john और उन लोगों में फाइटिंग स्टार्ट हो जाती है और जब वो ड्राइवर गाड़ी रोकता है तो सब उस गाड़ी से नीचे गिर जाते हैं, जहां john और उनमें फिर से लड़ाई होती है और उसी दौरान john से एक गलती हो जाती है और एक आदमी मर जाता है। उसके बाद जब john ऊपर की ओर आता है तो देखता है कि वो आदमी मर गया है एक्सीडेंट के कारण और फिर john वहां से चल देता है। दूसरी ओर Allison को रोड साइड पे चलते हुए दिखाया जाता है, जहां वो कुछ गाड़ी रोकने की कोशिश करती है पर कोई नहीं रुकता है और थोड़ी देर बाद एक फैमिली वहीं आगे रुकती है जो उसे आगे तक लिफ्ट देती है। उसके बाद nathan को उस कपल के साथ दिखाया जाता है जहां वो nathan को बोल रहे होते हैं सब ठीक हो जाएगा और वो आदमी अपनी वाइफ को बोलता है हमने अपने आप को एक बच्चे की उम्मीद दी है और वैसे ही आगे ट्रैफिक मिलता है जिससे कि पता चलता है कि वहाँ भीड़ वही प्लेन पे जाने वालों की है। तभी वो आदमी nathan को धमकी देता है कि अगर तुमने उनसे कहा कुछ भी तो तुम्हारी मॉम के साथ बहुत बुरा होगा और उसे वही बात समझाते हुए ले जाता है और अपना बैंड स्कैन करवाता है। उनके पास बस एक ही बैंड होता है जो उन लोगों ने Allison से छीना होता है, पर वैसे ही nathan वहाँ एक गार्ड को बताता है कि ये लोग उसके पेरेंट नहीं है। तभी वो गार्ड उसे बचा लेता है। फिर जब तक Allison भी वहाँ पहुँचती है और ट्रैफिक देख उस गाड़ी से निकल कर आगे जाती है, उस कपल को ढूंढते हुए वहाँ एक गार्ड के पास पहुँचती है पर कोई जवाब नहीं मिलने पर वो वहाँ के एक कैंप में जाके ढूंढती है और एक ऑफिसर की मदद लेती है और nathan को ढूंढ लेती है और फिर वहाँ एक नर्स उसकी मदद करती है कुछ मेडिसिन देके और एक बस जो नॉर्थ की ओर जा रहा होता है। उसके बाद john को दिखाया जाता है जहां वो क्लार्क नाम का मेटियोर वाला तूफान धरती की ओर बढ़ रहा होता है, उसे वो देख रहा होता है। वैसे ही वो देखकर एक खाली घर में जाता है और थोड़ा फ्रेश होने के बाद वहां खड़ी एक गाड़ी लेके Allison के डैड के पास जाने के लिए निकल जाता है और फिर जब वो वहां पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि Allison अभी तक नहीं आई है और Allison के डैड और john में थोड़ी बहस होती है, पर john कहता है अभी के लिए इसे यहीं रहने देते हैं और Allison को यहाँ लाने के बारे में सोचते हैं। और तभी Allison को एक बस से उतरकर एक पे फोन कॉल करते हुए दिखाया जाता है, जहाँ Allison के डैड वो कॉल उठाते हैं और कहते हैं जहाँ हो वहीं रहो। john और Allison के डैड गाड़ी से निकलते हैं और Allison के पास पहुंचते हैं, जहां john और Allison एक दूसरे से गले मिलते हैं। उसके बाद Allison अपने डैड से मिलती है। फिर सबको वापस आते हुए दिखाया जाता है, जहां टीवी ऑन करने के बाद पता चलता है कि वो आदमी सही था, वो शेल्टर Greenland में ही है और Allison को बताता है कि अगर हमें वहां पहुंचना है तो हमें अभी निकलना होगा कनाडा के लिए। उसके बाद john और उसकी फैमिली को सफ़र के लिए तैयार होते हुए दिखाया जाता है और फिर john Allison के डैड के पास आता है और उसे कहता है कि उसके साथ चले, पर वो अपने घोड़े के कारण जाने से मना कर देता है और कहता है मेरी वाइफ भी यहीं से गई है, मैं भी यहीं से जाऊंगा। तभी Allison भी आ जाती और कहती है चलने के लिए, पर वो फिर मना कर देता है। और वैसे ही जहां वो खड़े रहते हैं कुछ दूर पे एक मीटियोर आ गिरता है और उससे जो शॉक वेव प्रोड्यूस होता है उससे वो सब हिल जाते हैं और फिर nathan को देखने के लिए भागते हैं और उसके बाद nathan को लेके वहां से गाड़ी में john और उसकी वाइफ निकल पड़ते हैं और Allison के डैड वहीं खड़ा रहते हैं। उसके बाद उस तूफान को धरती के एटमॉस्फेयर में एंटर होते हुए दिखाया जाता है और john को अपने गाड़ी से भी जाते हुए, जहां उन्हें रास्ते में कुछ टाइम के बाद ट्रैफिक मिलता है। तो john जाके पता करता है तो उन्हें पता चलता है कि एक्सीडेंट हुआ है, पर वैसे ही इमरजेंसी अलार्म बजना चालू होता है और एक न्यूज़ ब्रॉडकास्ट होती है कि मेटियोर रेन होने वाली है उस एरिया में। तभी बहुत सारे मेटियोर के टुकड़े गिरना स्टार्ट होते हैं और john अपनी गाड़ी को वहां से निकाल कर जंगल में ले जाता है शेल्टर के लिए, पर मेटियोर वहां भी गिर रहा होता है और कुछ दूर आगे जाने के बाद एक ब्रिज के नीचे वो छुप जाते हैं, पर john को एक आदमी दिखता है, उसकी गाड़ी में आग लगी होती है तो वो उसे बचाता है एक आदमी के हेल्प से और मेट्योर रेन शांत होने पे वो कनाडा के लिए निकल पड़ता है और फिर उन्हें कनाडा में एंटर होते हुए दिखाया जाता है। तभी कुछ दूर आगे जाने के बाद उन्हें कुछ प्लेन उड़ते हुए दिखते हैं और फिर john अपनी गाड़ी तेज कर वहां जाता है, पर जैसे ही एक लास्ट प्लेन उड़ने के लिए रनवे पे आता है तो अपनी गाड़ी उस प्लेन के सामने ला के खड़ा कर देता है उस प्लेन को रोकने के लिए। और जब उस प्लेन का पायलट बाहर आके गाड़ी हटाने को कहता है तो john कहता है मेरी वाइफ और बच्चे को ले जाओ, तो वो पायलट कहता है प्लेन में कोई जगह नहीं बची है। तब john कहता है अगर मेरी वाइफ और बच्चे को नहीं ले जाओगे तो मैं अपनी गाड़ी नहीं यहाँ से हटाऊंगा। तब वो मान जाता है, पर Allison john के बिना जाने को तैयार नहीं होती है। तब वो पायलट john से उसकी वेट पूछता है और फिर कहता है ठीक है, पर कोई सामान नहीं साथ में लाना होगा, और उसे गाड़ी हटाने के लिए कहता है। फिर वो सब उस प्लेन पे बैठ जाते हैं और प्लेन स्टार्ट होता है, जहां john विंडो से देखता है कि और भी लोग गाड़ी से आ रहे होते हैं। उसके बाद सुबह होती है और जहां john nathan को विंडो से बाहर दिखा रहा होता है, तभी एक बड़ी सी मीटियोर धरती पे गिरती है Greenland के नज़दीक, जहां एक बहुत बड़ी शॉक वेव क्रिएट होती है, जिससे कि उनकी प्लेन का जो इंजन रहता है वो फेल हो जाता है और प्लेन नीचे की ओर आने लगता है। तभी पायलट अपनी समझदारी से उस प्लेन को लैंड करवा देता है, पर वो प्लेन जाके एक ग्लेशियर से टकरा जाता है, जिससे कि प्लेन और पैसेंजर सब सेफ होते हैं। पर पायलट इतना घायल हो चुका होता है कि वो अब बच नहीं सकता है। और ये देख john बाहर आता है और वहां खड़े सारे लोगों को बताता है कि उसने अभी एक मिलिट्री एयरक्राफ्ट को यहाँ से कुछ दूर पे लैंड होते हुए देखा है। और फिर वो सब उस डायरेक्शन में चल पड़ते हैं और एक पहाड़ को पार करने के बाद उन्हें वो शेल्टर दिख जाता है जहां कुछ मिलिट्री गाड़ियां जा रही होती हैं। वो चिल्लाते हैं और किस्मत से वो गाड़ी उन्हें देख लेती है और उनके तरफ सिग्नल देते हुए आती है और वो सब उस गाड़ी पे चढ़कर जल्दी से वहां से निकलते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा मीटियोर टकराने वाला रहता है जो धरती का विनाश करेगा। और तभी वो सब शेल्टर पे पहुंचकर एंट्री लेते हैं। दूसरी ओर वो गेट बंद हो रहा होता है क्योंकि इम्पैक्ट होने वाला रहता है और john अपनी फैमिली को लेके अंडरग्राउंड टनल में सीढ़ियों के रास्ते से उतरकर अपने जगह पे जाके सब वेट करते हैं उस बड़े से मीटियोर के टकराने का। उसके बाद सब शॉक वेव से हिलते हुए दिखाया जाता है और फिर नौ महीने बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पूरी धरती बर्बाद हो चुकी होती और वो सबको बाहर आते हुए दिखाया जाता है। उस घटना के बाद पहली बार इसके साथ MOVIE का the end हो जाता है।